ऑल राइट, ये वीडियो को थोड़ा ध्यान से समझो। अगर आप टायर थ्री कॉलेज के स्टूडेंट हो, आपके कॉलेज में gate exam के गाइडेंस पे क्यों ज़्यादा बातें नहीं होती, क्यों आपके कॉलेज में सेमिनार्स अटेंड नहीं होते या फिर अरेंज नहीं होते, उस पर मैं आपको एक प्रॉपर रीजनिंग दूंगा। और आपको gate exam का प्रिपरेशन कब करना चाहिए, प्लेसमेंट का प्रिपरेशन कब करना चाहिए, और ये इनफैक्ट आपके लाइफ में जो भी इनसिक्योरिटीज़ हैं उस पर भी मैं थोड़ा डिस्कशन करने की कोशिश करूँगा। तो देखो, किसी भी टायर थ्री कॉलेज में पहले से ही इतने टॉप कंपनीज आते नहीं है कि मैं वो बता सकते कि हमारे कॉलेज में गूगल आती है, माइक्रोसॉफ्ट आती है, एप्पल आती है, फेसबुक आती है। ऐसे बड़े बड़े कंपनीज के नाम दिखा के वो अगले साल का एडमिशन नहीं करा सकते। तो उनके पास सिर्फ एक ही तरीका बनता है एडमिशन कराने का कि हमारे लास्ट ईयर के बैच का इतना 90 परसेंट प्लेसमेंट हुआ था या फिर 100 परसेंट प्लेसमेंट हुआ था। वो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने प्लेस हुए थे वो बताने में ज़्यादा इंटरेस्टेड है। अगर आप gate exam का पढ़ाई करोगे, अगर आप मास्टर्स करने के लिए चले गए तो उनका प्लेसमेंट का स्टेटिस्टिक्स ख़राब हो जाएगा। इसलिए ज़्यादातर कॉलेजेस रिप्लाई भी नहीं करते हैं अगर उनके कॉलेज में कॉलेजेस में वेबिनार के लिए या फिर सेमिनार के लिए कोई मेल भेजता है, कोई क्लासेस वाला भी अगर मेल भेजता है या फिर कोई इंडिविजुअल भी मेल भेजता है, तो ज़्यादातर कॉलेज रिप्लाई ही नहीं करते। बहुत अच्छे कॉलेजेस जो होते हैं, जो एक्चुअल में स्टूडेंट्स का भला चाहते हैं, सिर्फ वो ही सेमिनार अरेंज कराते हैं उनके बच्चों के लिए। ये मैं एक बहुत ही आपको ब्लैक एंड वाइट ट्रूथ बता रहा हूँ। मैक्सिमम कॉलेजेस नहीं चाहेंगे कि आप एमटेक करने के लिए चले जाओ, क्योंकि उनका प्लेसमेंट का स्टेटिस्टिक्स खराब हो जाएगा उस साल का। अब मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आपको प्लेसमेंट्स इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपको लाइफ में सिक्योरिटी इंपॉर्टेंट है। gate exam में मैक्सिमम लोग सक्सीड नहीं हो पाएंगे, 2000 3000 हर ब्रांच से लोग सक्सीड हो सकते हैं, बाकी के लोगों को कुछ अलग अपॉर्चुनिटी ढूंढनी पड़ती है या फिर कुछ अलग एग्जाम में अपना लक ट्राई करना पड़ता है। तो आप क्या कर सकते हो, आपको जॉब भी चाहिए। मेरे हिसाब से मैक्सिमम इंजीनियरिंग स्टूडेंट जो टायर थ्री कॉलेज के होते हैं, अपने तीन साल स्टार्टिंग के फर्स्ट सेकेंड थर्ड ईयर सिर्फ राइटअप लिखने में बिता देते हैं। राइटअप लिखने के बाद अपने दोस्तों के साथ पार्टीज अरेंज करने के लिए, किसी रिलेशनशिप में एंगेज होने के लिए या फिर किसी दोस्तों के साथ अननेसेसरी टॉपिक पे डिबेट करने के लिए बिताते हैं। ठीक है, यही मैक्सिमम लोग की रियलिटी है। और वो प्लेसमेंट की तैयारी भी नहीं करते तब, पर बोलते कि हमें प्लेसमेंट पे फोकस करना है। मैक्सिमम लोग लास्ट ईयर में जाके अपने प्लेसमेंट का प्रिपरेशन करते हैं, जबकि gate exam आपको थर्ड ईयर में भी अलाउ करती है gate exam देना। अगर आप थर्ड ईयर में ही gate exam क्रैक करोगे, उसके बाद फोर्थ ईयर में शायद से आप अपना प्लेसमेंट का प्रिपरेशन कर सकते हो। अगर आप सेकेंड ईयर से ही लग जाओगे gate exam के प्रिपरेशन में, तो मेरे हिसाब से आप थर्ड ईयर पे आते आते आप एक इनफ नंबर ऑफ मार्क्स के साथ क्वालिफाई हो सकते हो, आपको एक अच्छा खासा कॉलेज मिल सकता है। पर मैक्सिमम लोग क्या करेंगे, थर्ड ईयर तक कुछ भी नहीं करते हैं, सिर्फ लिखते रहते हैं राइटअप या फिर कोई बाइबल लिखते रहते हैं मेरे हिसाब से, और जाके फोर्थ ईयर में डायरेक्टली प्लेसमेंट का प्रिपरेशन करते करते पूछते हैं कि मैं gate exam चूज़ करूँ या फिर प्लेसमेंट चूज़ करूँ।
मैं आपको बताता हूँ, जो भी लोग बताते हैं ना कि मुझे कॉलेज के साथ टाइम नहीं मिलता है, तो मैं उन्हें बताना चाहता हूँ कि आपके पास कितना टाइम है। मैक्सिमम लोग का कॉलेज नौ बजे होगा और वो साढ़े चार बजे तक, पाँच बजे तक ख़त्म हो जाता है, ठीक है। तो नौ बजे का कॉलेज है तो मैक्सिमम लोग साढ़े आठ को ही निकलेंगे, ठीक है। मैक्सिमम लोग अपने घर से साढ़े आठ बजे ही निकलेंगे। पर सुबह के चार से आठ आपके पास टाइम होता है। चार से आठ, सुबह के चार से सुबह के आठ बजे तक फोर आवर्स हो जाते हैं। अगर आप हर दिन, हर दिन भी नहीं, वीक में अगर सिक्स डेज भी, मंडे टू सैटरडे भी अगर फोर टू एट अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो और उसके बाद रात को सोने से पहले आधा घंटा एक घंटा उसे रिवाइज कर रहे हो, अगर आप हर दिन ऐसे मंडे टू सैटरडे रिपीट कर रहे हो और संडे का दिन पूरा ब्रेक ले रहे हो, फिर भी आप अपने कॉलेज का लाइफ भी इंजॉय कर सकते हो और अपना मैक्सिमम टाइम gate exam में भी दे सकते हो। पर हमें क्या करना है, हमें सिर्फ मज़े करने हैं और हमें gate exam का प्रिपरेशन नहीं करना है, हमें अननेसेसरी डिबेट में पार्टिसिपेट करना है। मैं सिर्फ आपको तुरंत बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि आपके पास टाइम है। कोई आपको हर चैप्टर का टाइम टेबल लिख के नहीं दे सकता कि ये ना ये चैप्टर यहाँ से लेके यहाँ तक पढ़ना, फिर वहाँ से लेके वहाँ तक इसके सम सॉल्व करना। मैं आपको इन जनरल ही बता सकता हूँ कि आपके पास सुबह से चार से आठ टाइम होता है, फिर भी हम उसके मैक्सिमम यूटिलाइज नहीं करते। अगर आप चार से आठ उठोगे, आप साढ़े नौ दस बजे तक सोने का प्लान कर सकते हो। पाँच बजे के बाद नौ बजे तक आप अपना खाना, राइटअप सब निपटाना कर सकते हो, ठीक है। फिर नौ से दस बजे तक आप एक घंटे का रिवीजन कर सकते हो, जो भी आपने सुबह चार से आठ पढ़ा था। इस तरह से आप अगर इंजीनियरिंग करोगे, अपने स्टार्टिंग के तीन साल में gate exam का प्रिपरेशन कर लोगे और लास्ट ईयर अपना पूरा का पूरा दे सकते हो प्लेसमेंट्स के लिए। अगर आपका थर्ड ईयर में gate exam नहीं निकलता है इनफ प्रिपरेशन करने के बाद भी, इसका मीनिंग ये नहीं कि आपको फोर्थ ईयर में वापस से लगे रहना पड़ेगा हर दिन। एक बार आपने प्रिपरेशन अपना इनफ कर दिया, फिर भी अगर आपका gate exam थर्ड ईयर में क्रैक नहीं हुआ है, अब अपने शॉर्ट नोट्स भी रिवाइज करते रहोगे और अगर सिर्फ टेस्ट सीरीज भी देते रहोगे, सिर्फ दो घंटे की प्रिपरेशन करोगे ना वीक में पाँच दिन छः दिन, तो भी आपका फोर्थ ईयर में क्रैक हो जाएगा, क्योंकि आपने थर्ड ईयर में अच्छे से प्रिपरेशन किया था। पर अगर आप फोर्थ ईयर से ही स्टार्ट करोगे और फोर्थ ईयर में ही क्रैक करना है, तो गेम बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट बन जाएगा। आपको क्या करना है दोस्त, सेकेंड ईयर से स्टार्ट करना है, थर्ड ईयर पे ख़त्म होते होते आपका पूरा प्रिपरेशन हो जाना चाहिए। रैंक आएगा कि नहीं आएगा वो पता नहीं है, थर्ड ईयर में रैंक नहीं आया, फोर्थ ईयर में निकाल लोगे। फोर्थ ईयर में इतना टाइम देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि आपने अच्छे से प्रिपरेशन की है। इस तरह से आपको gate exam का प्रिपरेशन करना है।
कोयल भी कोयल है कि कौन सा बड़ा है मुझे पता नहीं है, पर बीच बीच में आवाज़ कर रहे हैं। तो मैं होप कर रहा हूँ कि आपको मेरा मैसेज बहुत ही क्लियर है। और जो भी आपके इनसिक्योरिटीज़ है कि मैं बहुत ज़्यादा क्या बोलते हैं, मैं बहुत लुक में ख़राब हूँ, मेरे फेस पे इतने पिंपल्स हैं, मेरे भी फेस पे बहुत ज़्यादा पिंपल्स थे और मैं बहुत ज़्यादा पतला था और तभी मेरा लुक बिल्कुल भी अच्छा नहीं था। पर लाइफ में अगर आप हर किसी से चाहते हो कि हर कोई आप में इंटरेस्ट हो, आपको थोड़ा प्रायोरिटी दे, आपका इम्पोर्टेंस समझे आपके एग्जिस्टेंस का, तो उस ग्रुप में आपको सुपीरियर बनना पड़ेगा। वो अगर आप लुक में लुक में बनने की कोशिश करोगे, अगले दिन आपसे बेटर दिखने वाला कोई इंसान आएगा, लोग उसमें इंटरेस्टेड हो जाएंगे। पैसों में पैसे या फिर गाड़ी खरीद के लाओगे, मेरी गाड़ी सबसे बेस्ट है, आपसे भी बेटर कोई तो गाड़ी लेके आ सकता है। पर अगर आप कुछ अचीव करोगे, वो अचीव कुछ भी हो सकता है, आप कोई स्टार्टअप कर सकते हो, कोई एग्ज़ाम क्रैक कर सकते हो, ठीक है। स्टार्टअप मेरे हिसाब से मैक्सिमम लोग के पास आइडियाज़ नहीं होते हैं, आपके पास सिर्फ एक ही ऑप्शन बचता है। अगर आपके पास टाइम है और सामने gate exam का अपॉर्चुनिटी है, तो क्यों नहीं अपना gate exam के लिए अपना हंड्रेड परसेंट दे। मैं आपको ये नहीं बोल रहा हूँ कि आपको बाकी चीज़ों में ध्यान नहीं देना है, स्टार्टअप चीज़ों में आप दे सकते हो। अगर आपके पास कोई एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइडिया है जिस पे आप बिलीव करते हो तो उसमें अपना टाइम दे सकते हो। पर अगर आपके पास वो भी नहीं है और आपके पास टाइम है और अगर सामने gate exam का अपॉर्चुनिटी दिख रहा है, तो क्यों नहीं हम gate exam का प्रिपरेशन करें? ये मेरा आपसे क्वेश्चन है। मैं होप कर रहा हूं कि मैंने आपको मोटिवेट किया होगा। थर्ड ईयर में किसी ने gate exam क्रैक किया ना, एक साल और एक बचा होता है फोर्थ ईयर का, पूरे कॉलेज में स्टार बन जाओगे। और टायर थ्री कॉलेज में कोई gate exam में अंडर हंड्रेड, अंडर फाइव हंड्रेड भी आ गया ना, या फिर अंडर थाउजेंड भी आ गया ना, वो स्टार बन जाएगा। उससे अलग तरीके से लोग देखेंगे अपने कॉलेज में, ठीक है। स्टार बनना है अपने कॉलेज का तो gate exam का प्रिपरेशन पक्का करो। बहुत ही सिंपल है मेरा वीडियो, मैंने ज़्यादा कुछ कॉम्प्लिकेट नहीं किया है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है, आप मुझे फॉलो करना चाहते हो, मेरे Instagram का लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा, मुझे फॉलो कर सकते हो। तो इतना ही था इस वीडियो में, हम फिर मिलेंगे किसी वीडियो के साथ। Till then bye.
ये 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 बजेगा गली के नाके पे, ये बजेगा तेरे इलाके में, ये बजता रहेगा जब पड़ेगा रेड और लौंडे डिफॉल्टर भागेंगे। हम उल्लू हैं रातें भी जागेंगे, हम वाइज हैं बेटा हम वायस हैं, तू रियल है तो हम भी नाइस हैं, तू रियल नहीं तो हम भी चौड़े में।